हेलो दोस्तों तो आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि जो फ़िश के बॉडी पे जो वाइट स्पॉट्स आते हैं, जिसकी वजह से फ़िश मर जाती है। तो बहुत से जन के जो भी एक्वेरियम में जो भी फ़िश रखते हैं, उन सबको यही एक मतलब बहुत बड़ा प्रॉब्लम होता है कि जैसे वो पानी चेंज कर देते हैं या फिर आ, कुछ ऐड मतलब कुछ नया अगर फ़िश टैंक में कुछ नया मटेरियल या मतलब प्लांट्स या और कुछ ऐड कर देते हैं जो आर्टिफिशियल्स होता है तो उसको ऐड करने के बाद आप अगर देखोगे तो जनरली उसके दूसरे या तीसरे दिन फ़िश के बॉडी पे कुछ वाइट वाइट स्पॉट दिखने लगते हैं। तो कुछ इसी तरह से प्रॉब्लम मेरे फ़िश टैंक में भी हुआ है, क्योंकि मैंने भी अभी रिसेंटली इसमें भी इस फ़िश टैंक में प्लांट्स ऐड किए थे, आर्टिफिशियल प्लांट्स है उसे ऐड किया था। तो सबसे पहले तो फ़िश हेल्दी थी, बट उसके दूसरे या तीसरे दिन से फ़िश के बॉडी पे वाइट वाइट स्पॉट्स दिखने लगे हैं। तो जैसे मैंने नोटिस किया, मैंने अपने फ़िश टैंक में टेट्रासाइक्लिन 500 करके एक मेडिसिन आती है, तो आप उसे मैंने ऐड कर दिया फ़िश टैंक में। आप वीडियो में देख सकते हो, इसका एक कैप्सूल टाइप आते हैं, तो आपके जो फ़िश टैंक की जो साइज़ होगी तो उस हिसाब से आप उसको डाल सकते हो। सेकंड, आपके पास जो रॉक सॉल्ट होता है जो एक्वेरियम शॉप में मिलता है, तो आप उसे भी पानी में थोड़ा सा एक, एक बाउल में उसको डाइल्यूट करके आप उसको फ़िश टैंक में ऐड कर सकते हो, ताकि जो एक्वेरियम सॉल्ट होता है वो फ़िश के डिसीज़ को क्योर करने में सबसे ज़्यादा हेल्प करता है। साइमल्टेनियसली अगर आपके पास हीटर है तो आप उसको थर्टी के टेम्परेचर पे सेट करके इसको एक्वेरियम में ऐड कर देना, क्योंकि अगर पानी का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा कम होता है, अगर ठंडा होता है तो इससे भी ये डिसीज़ होते हैं। तो वार्म वाटर होने की वजह से ये डिसीज़ थोड़े से क्योर होने में हेल्प होती है। साइमल्टेनियसली आप जब भी कुछ मेडिसिन वगैरह आप फ़िश टैंक में ऐड कर रहे हो तो आपके फ़िश टैंक में जो भी स्पंज फिल्टर है या कोई भी पावर फिल्टर है तो उसका स्पंज निकाल रहे, क्योंकि वो जो स्पंज होता है वो सब मेडिसिन सक कर लेता है। तो आप जो भी हो सके उसका फ़िल्टर में से उस वो स्पंज निकाल के फिर ही मेडिसिन वगैरह अप्लाई करें, ताकि उसका इम्पैक्ट ज़्यादा देर तक पानी में रह सकता है। और आप इसको नोटिस करें वन डे तक, अगर इनकेस अगर कुछ नहीं होता है तो आप उसका सेकंड डे में उसका वाटर चेंज कर सकते हो। तो आप देख सकते हो कि मैंने सेकंड डे में इसमें से जो वाटर था उसे चेंज कर दिया है। हालाँकि बहुत से जन आपको कहते होंगे कि फिफ्टी परसेंट या फिर seventy five percent water change कर देना, बट अगर आपके टैंक में अगर डिसीज़ ज़्यादा है तो आप आ, हो सके उतना, और अगर आपके पास कोई स्टोर किया हुआ वाटर है तो आप हंड्रेड परसेंट वाटर चेंज कर देना। मेरा सजेशन तो यही है कि अगर जो डिसीज़ है तो अगर आप फिफ्टी परसेंट या सेवेंटी फाइव परसेंट भी पानी चेंज करते हो तो थर्टी परसेंट वाटर में जो रिमेनिंग वाटर है उसमें वो डिसीज़ रहेंगे। तो बेटर है कि आप आपके, अगर आपके पास कोई स्टोर किया हुआ वाटर है से लास्ट सिक्स से सेवन डेज़ का, तो आप उसे यूज़ करें। आ, मेरे पास तो स्टोर किया हुआ वाटर था तो मैंने Hundred percent water change hundred percent water change करना बेटर समझ लिया, क्योंकि मेरे इसमें जो प्लांट्स वगैरह थे वो सब में जगह पे थे, सब जगह पे उसके सब प्रॉब्लम्स वगैरह दिख रहा था और थोड़ा ज़्यादा ही था टैंक में। तो मैंने हंड्रेड परसेंट वाटर अपने टैंक का चेंज कर दिया और मैंने जितने भी सब मटेरियल्स था, मेरे प्लांट्स या टैंक जो भी फिल्टर्स या जो स्टोन वगैरह सब कुछ थे, उसे मैंने टैंक में से निकाल के उसे अच्छी तरह से वॉश किया। वॉश करने के टाइम पे आप गर्म पानी साइमल्टेनियसली एक्वेरियम सॉल्ट जो होता है उसे भी यूज़ कर सकते हो ताकि जो भी बैक्टीरिया इसके ऊपर जो भी है वह जो वो सब निकल जाएगा। और आप इसे अच्छी तरह से क्लीन करना और आपके पास जो स्टोर किया हुआ वाटर है उसी को ही फिर से ऐड कर देना। डायरेक्टली जो भी टैप वाटर है उसे वैसे मत ऐड करना, ताकि इसके वजह से एक्वेरियम में वो जो गुड बैक्टीरियाज होते हैं वो नहीं होते और फ़िश को फिर से आप हार्म हो सकता है, क्योंकि जो टैप वाटर होता है उसमें ज़्यादा क्लोरीन होता है। तो ट्राई करें, आपके पास अगर स्टोर किया हुआ वाटर है जो लास्ट सेवन सिक्स से सेवन डेज से ज़्यादा है तो आप तो ही आप आपके टैंक में से हंड्रेड परसेंट वाटर चेंज कर देना। तो मैंने आप मेरे पास जो स्टोर किया वाटर था जो लास्ट वन वीक बिफोर का, उससे मैंने अपने टैंक को रिफ़िल कर रहा हूँ और साइमल्टेनियसली मैं इसमें ब्लू लिक्विड ऐड कर रहा हूँ जो जिसके एंटी फंगल होता है, जिसके जो भी जो वाइट वगैरह स्पॉट्स आते हैं या जो फंगल इन्फेक्शन जो फिश को हुआ होता है वो थोड़ा सा रिमूव होने में हेल्प हो जाएगी। तो इसमें थोड़ा जो उसकी क्वांटिटी है वो थोड़ा हाई रखना, क्योंकि जो जिसकी वजह से पानी थोड़ा ब्लू दिखे। तो अगर आपके इसमें इन्फेक्शन ज़्यादा है तो, क्योंकि मेरे इसमें थोड़ा हर एक फ़िश को इन्फेक्शन हुआ था तो मैंने थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में जो ब्लू लिक्विड है उसे ऐड किया था, ताकि पानी का थोड़ा कलर जो है वो ब्लू दिखे और जो इन्फेक्शन है जो फ़िश को वो क्योर हो, जल्दी क्योर हो सके। तो मैंने जितने भी फ़िश टैंक के मटेरियल थे मेरे, जैसे प्लांट्स है या जो फ़िल्टर है और जो भी कुछ हीटर है, उसे मैंने अच्छी तरह से क्लीन कर लिया और अभी उसको मैं टैंक में फिर से ऐड कर रहा हूँ। इसको अच्छी तरह से क्लीन करना, चाहे तो थोड़ा गर्म पानी या सॉल्ट लेके उससे वॉश करना, ताकि जो भी उसके ऊपर जो भी बैक्टीरियाज है, जो बैड बैक्टीरियाज है, जिसकी वजह से आपके टैंक में फंगस जो सॉरी जो वाइट स्पॉट्स वगैरह आए थे वो सब निकल जाए और जिसकी वजह से फिर से फ़िश को कोई हार्म ना हो। तो वो एक बार अच्छी तरह से क्लीन हो जाते हैं तो उसके वजह से फिर से जो इन्फेक्शन होने वाला है टैंक में वो थोड़ा चांसेस उसके कम हो जाते हैं। मैंने अपने प्लांट्स वगैरह सब तो ऐड कर लिया, अभी मैं अपने फ़िश को टैंक में ऐड कर रहा हूँ।
बट जब भी आप फ़िश को जब ऐड करो तो जब फ़िश को आप हल्के हाथ में पकड़ के उसके ना अंदर ऊपर जो बैक्टीरिया है, जो वाइट स्पॉट्स, उसको हल्के हाथ से साफ़ करना, ताकि अगर कुछ है तो निकल जाए। तो जो भी वाइट स्पॉट्स वगैरह होते हैं वो निकल जाते हैं, थोड़ा सा निकल हेल्प हो जाएगा और आपकी फ़िश थोड़ी हेल्दी होगी अगर कुछ इन्फेक्शन वगैरह है तो। और ये वर्क करता है। इसके पहले भी मैंने किया था और मेरी फ़िश इसके पहले भी एक बार जब हुआ था तब मेरे फ़िश को मैंने इसी तरह से ट्रीट किया था और उसको अच्छी तरह से क्योर भी हुई थी। और इसका वीडियो मेरे लिस्ट में ऑलरेडी अवेलेबल भी है, तो तो आप वो जाके चेक कर सकते हो। मेरे गोल्ड फ़िश को, जो मेरे three years old gold fish थे, उसके हेड में ऐसे प्रॉब्लम हुआ था, तो मैंने इसी तरह से उसको अच्छी तरह से क्योर भी किया था और वो हंड्रेड परसेंट उसका जो प्रॉब्लम था वो रिमूव भी हुआ था। तो अभी आप देख सकते हो कि मैंने हर एक, मैंने हंड्रेड परसेंट वाटर चेंज किया, देन इसके बाद सब प्लांट्स वगैरह फिर से सेट कर दिए और आ, इसमें थोड़ा सा ब्लू लिक्विड ऐड कर दिया, जिसकी वजह से पानी का कलर थोड़ा ब्लू दिखे। और आप देख सकते हो कि मेरी फ़िश अभी हेल्दी है और अच्छी तरह से स्विम भी कर रही है। और अगर आप देखोगे तो इसके किसी भी मतलब बॉडी के स्पॉट्स पे, किसी भी बॉडी स्पॉट्स पे इसके आ, कुछ भी वाइट स्पॉट नहीं दिख रहे हैं। तो जितना था उतना मैंने जो स्पॉट्स, जो वाइट स्पॉट्स थे वो उसके क्योर करने की कोशिश की है। आ, और और लकीली उसका जो जो भी डिसीज़ थे, जो हंड्रेड परसेंट तो नहीं हुए हैं, हाँ, बट जितना हो सके मैक्सिमम लेवल तक मैंने उसको क्योर करने की कोशिश की है और फ़िश हेल्दी है। आप देख सकते हो किसी भी फ़िश के बॉडी पे अभी वाइट स्पॉट जो आपने स्टार्टिंग में देखा होगा उतने दिख नहीं रहे हैं और बॉडी भी अच्छी तरह से उसकी शाइन कर रही है और फ़िश भी अच्छी तरह से हेल्दी है और अच्छी तरह से स्विम भी कर रही है। तो दोस्तों, आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बता दीजिए। अगर आपके कुछ कमेंट्स है या अगर आपको कुछ क्वेरीज है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। अगर मुझे पॉसिबल हो या मतलब अगर मुझे उसके बारे में नॉलेज होगा तो मैं आपको ज़रूर रिप्लाई कर दूँगा। और अगर मेरे इस वीडियो में अगर आपको कुछ मेरी गलतियाँ भी अगर नोटिस हुई हो तो आप उसे आइडेंटिफाई कर देना, ताकि फिर मैं उसको नेक्स्ट टाइम पे रेक्टिफाई कर पाऊँ। तो होप आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। और अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और इनकेस अगर आपको एक्वेरियम के रिलेटेड अगर कुछ भी क्वेरीज है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। अगर मुझे उसका अगर सोल्यूशन पता है तो मैं आपको ज़रूर रिप्लाई करूँगा। अगर इनकेस नहीं पता है तो मैं किसी और से पूछ के या फिर कुछ इन्फॉर्मेशन निकाल के मैं आपको उसका रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। थैंक्स फॉर वॉचिंग और प्लीज़ आप वीडियो को लाइक करना ना भूलें। Thank you.